नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। प्रत्येक माह भगवान गणपति के पूजन के लिए दो चतुर्थी तिथि आती है। माह में पड़ने वाली दोनों चतुर्थी तिथि भगवान गणेश को समर्पित की जाती है। कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली चतुर्थी तिथि को संकष्टी चतुर्थी और शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली चतुर्थी को Vinayak chaturthi के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि भगवान गणेश की पूजन व व्रत रखने से जीवन में सुख, संपन्नता और सकारात्मकता का आगमन होता है। भगवान गणेश को विघ्नहर्ता कहा जाता है। उनकी कृपा से कार्यों में आने वाली बाधाएं दूर होती है। साल 2022 में फाल्गुन Vinayak chaturthi 6 मार्च 2022 को है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि चतुर्थी की तिथि क्या रहेगी, पूजा का समय क्या रहेगा, व्रत की विधि क्या है और चंद्रोदय का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी Vinayak chaturthi एवं sankashti chaturthi Vrat की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। Vinayak chaturthi पर भगवान गणेश का पूजन मध्याह्न यानी दोपहर के समय किया जाता है, परंतु फिर भी इस दिन जल्दी यानी ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके बाद स्वच्छ लाल वस्त्र धारण करें। इसके बाद भगवान गणेश के समक्ष धूप दीप प्रज्वलित करें और व्रत का संकल्प ले। अब दोपहर के समय अपने सामर्थ्य के अनुसार सोने, चांदी, पीतल, तांबा या फिर मिट्टी की भगवान गणेश की प्रतिमा को एक चौकी पर आसन बिछाकर स्थापित करें। अब भगवान गणेश को सिंदूर अर्पित करें और दीपक जलाएं। इसके बाद ओम गंग गणपते नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए उन्हें दुर्वा की 21 गांठें अर्पित करें। भगवान गणेश को 21 लड्डुओं का भोग लगाएं और आरती करें। इनमें से 5 लड्डू ब्राह्मणों को वितरित कर दे। 5 लड्डू भगवान गणेश के समक्ष रखे रहने दे। बाकी के बचे हुए प्रसाद को सभी लोगों में वितरित करें। भगवान गणेश को प्रसन्न करने के लिए अथर्वशीर्ष, गणेश स्त्रोत आदि का पाठ अवश्य करें। फाल्गुन Vinayak chaturthi व्रत साल 2022 में 6 मार्च 2022 दिन रविवार को है। फाल्गुन शुक्ल चतुर्थी तिथि का प्रारंभ होगा 5 मार्च की रात आठ बजकर पैंतीस मिनट पर और समाप्ति होगी 6 मार्च की रात नौ बजकर ग्यारह मिनट पर। पूजा का समय रहेगा 6 मार्च 2022 दिन रविवार को सुबह ग्यारह बजकर बाईस मिनट से दोपहर एक बजकर तैंतालीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी 2 घंटे 21 मिनट की। चंद्रोदय का समय रहेगा 6 मार्च 2022 दिन रविवार को सुबह आठ बजकर तिरपन मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।